नमस्कार सभी को। तो आज हम ये क्वेश्चन करेंगे जो कि jee advanced 2022 में पूछा गया था। Question is from electrostatics from the topic electric flux. तो काफी इजी प्रॉब्लम है। तो अगर किसी को लगता है कि एडवांस में खाली मुश्किल क्वेश्चन ही आते हैं तो ये मुश्किल नहीं है, एक्चुअली आसान सवाल है। तो देखते हैं कैसे करना सॉल्व इसको। A charge q is surrounded by a closed surface consisting of a inverted cone of height h, base area R. तो ये चार्ज q सराउंडेड है एक hemisphere से, नीचे एक कोन से। Electric flux passing through conical surface इतना, तो हमको एन फाइंड करना है। तो कोन से कितना फ्लक्स जाएगा ये हमको निकालना है। अच्छा, जो गॉस लॉ होता है वो ये कहता है हमसे कि फ्लक्स किसी भी closed surface से वो होता है Q inside upon epsilon naught, कि उसके अंदर कितना चार्ज मौजूद है। तो ये जो पूरा एक closed surface है hemisphere प्लस कोन का मिला के, इसके अंदर चार्ज एक खाली q है। दैट मीन्स कि this must be equal to Q upon epsilon naught. अब इस closed surface में दो चीजें हैं, एक तो है hemisphere प्लस एक है कोन, इन दोनों को मिला के सरफेस फॉर्म हो रहा है, is equal to Q by epsilon naught. तो अगर मैं hemisphere का निकाल लूं यहाँ से, तो मैं कोन को यहाँ पे पुट करके कोन का निकाल सकता हूँ। अब hemisphere कैसे निकालते हैं देखें। अगर ये चार्ज है, लेट सपोज मैं इस hemisphere को जो ये बना हुआ है इसे अगर कंप्लीट करूं पूरा, नीचे भी hemisphere ड्रॉ कर दूं, तो इस पूरे स्फीयर से कितना चार्ज होगा, फ्लक्स होगा। अगर चार्ज सेंटर पर रखा, मतलब यहां से मैंने इमेजिनरी ड्रॉ किया, इस पूरे स्फीयर से होना चाहिए Q inside upon epsilon naught. तो इस पूरे के अंदर है charge Q upon epsilon naught, इस पूरे स्फीयर की बात कर रहा हूं मैं। This flux is actually number of field lines, मतलब नंबर ऑफ फील्ड लाइंस का मेजर है कि कितनी लाइन पास कर रही है। तो ये हम देख सकते हैं कि पूरे स्फीयर से इतनी लाइंस पास कर रही हैं तो आधे से कितनी करेंगी, ऑब्वियसली इसका आधा। दैट मीन्स कि hemisphere से जो फ्लक्स होगा वो q बाय एप्सिलॉन नॉट होगा हमेशा, अगर चार्ज सेंटर पे रखा हुआ है तो। अच्छा, ऐसे में से पूछता है आपसे कि बच्चों क्वार्टर से कितनी करेगी, तो क्वार्टर से आप बोलते हैं सर वन बाय फोर करेगी। तो hemisphere से flux is Q by two epsilon naught, तो सपोर्ट कर लेते हैं। तो इससे मदद से हम कोन का निकाल सकते हैं। So flux of cone will be equal to Q by two epsilon. तो एक्चुअली दोनों बराबर बराबर बटेगा, Q by two epsilon naught. Option क्या रहा है एन बाई सिक्स, मतलब जो एन बाई सिक्स है वो इक्वल टू कुछ वन बाई टू के आ रहा है यहाँ से, एन इक्वल टू निकल के आएगा थ्री। तो three is the answer this question. तो काफी इजी सवाल था ये, बस आपको पता होना चाहिए गॉस लॉ क्या होता है और कैसे अप्लाई करते हैं। So you can easily solve this question. So I believe कि आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा। तो मेरे चैनल को जरूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, करेंट करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड के साथ, ताकि सब लोग मैं कंटेंट जो है जो अपलोड करता हूँ उसको देख सकें और अपनी नॉलेज को बढ़ा सकें। और चैनल पे और भी बहुत सारा कंटेंट मौजूद है, उसको आप एक्सप्लोर करें और अपनी नॉलेज को बढ़ाएं। This is all about this question. Thanks for watching.